सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तु। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, शिवाय नमः ओम। तो आप सभी जानते हैं जिसका आपको कई समय से इंतजार था, वो समय वो वीडियो आपके सम्मुख में आ गया है और वो है sawanshivratrikipooja। सावन में 2 अगस्त के दिन शिवरात्रि पड़ रही है और इस 2 अगस्त के दिन गुरुजी जहां भी होंगे वहीं से ऑनलाइन ये पूजा करवाएंगे, ऑनलाइन ये पूजा कराएंगे। आप भी इस पूजा को कीजिए, आप भी इस पूजा में शामिल हो सकते हैं। कैसे करनी है आपको ये पूजा? आप टीवी के सम्मुख में बैठकर या अपने पास में मोबाइल रखकर इस पूजा को कीजिए और मोबाइल में जैसे जैसे गुरुजी पूजा कराएंगे वैसे वैसे आपको ये पूजा करनी है। इसके साथ ही ये पूजा कितनी बजे शुरू होगी? ठीक शाम के 7 बजे पूजा प्रारंभ हो जाएगी। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कैसे करना है आपको, वो भी हम आपको आगे के वीडियो में बताएंगे कि पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कैसे करना है, अपने वर्ण के अनुसार कैसे पार्थिव शिवलिंग का बनाना है, पार्थिव शिवलिंग का निर्माण आपको कैसे करना है। ठीक शाम को 7 बजे ये पूजा प्रारंभ हो जाएगी। सारी सामग्री लेकर और पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर कर आप ठीक शाम के 7 बजे अपने मोबाइल के सामने, अपनी टीवी के सामने इस पूजा को करने के लिए सारी सामग्री के साथ बैठ जाए। ये पूजा प्रारंभ हो जाएगी और जो जो सामग्री आज गुरुजी ने बताई है वही सामग्री हम आपके सम्मुख में बताने वाले हैं। और संतान प्राप्ति के लिए एक विशेष वस्तु समर्पित की जाती है, वो वस्तु क्या है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। बाकी सभी वस्तुएं धन प्राप्ति के लिए और मनोकामना पूर्ति के लिए समर्पित की जाती है। तो आपको इस पूजा को करना है। यदि आप ये पूजा ना कर पाए कहीं बिजी होने की वजह से, तो आप ठीक शाम के 7 बजे अपने मोबाइल में या टीवी के सम्मुख में बैठ जाए। यदि आप टीवी के सम्मुख में बैठकर या अपने मोबाइल में इस पूजा को देख लेते हैं या 7 बजे ना देख पाए, उसके बाद कभी भी इस पूजा को देखते हैं तो आपको भगवान शंकर की कृपा अवश्य ही प्राप्त होती है, भगवान शंकर का सानिध्य प्राप्त होता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कर दीजिए। तो मैं अब आपको बताने वाला हूँ किस किस सामग्री की आपको समर्पित, किस किस सामग्री की आपको जरूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले, सबसे पहले आपको आवश्यकता पड़ेगी गेहूं के दानों की, और ये आपको चाहिए कुल 21 गेहूं के दाने। इसके बाद आपको तिल की जरूरत पड़ने चा-, पड़ने वाली है, काले तिल, और ये जरूरत पड़ेगी आपको एक चुटकी काले तिल। एक चुटकी काले तिल के बाद में पीले चंदन की आवश्यकता पड़ने वाली है। पीले चंदन के साथ में 5 आपको कमल गट्टे ही चाहिए होंगे। कितने चाहिए? 5 कमल गट्टे।
पांच कमल गट्टे के बाद में आपको चाहिए लाल पुष्प और सफ़ेद पुष्प। यदि लाल पुष्प गुलाब का मिल जाए तो साथ ले लीजिए, सफ़ेद मिल रहे हैं तो सफ़ेद भी आपको सात पुष्प लेने हैं। पर यदि दोनों में से कोई एक मिले तो दोनों में से कोई एक ले लीजिए, दोनों मिल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, दोनों ले लीजिए। लाल पुष्प के बाद आपको सात सफ़ेद पुष्प ले लेने हैं और यदि मिलते हैं तो अच्छी बात, नहीं मिलते तो लाल पुष्प ले लीजिए। शमी पत्र, शमी पत्र कितने लेने हैं? शमी पत्र भी आपको कुल सात ही लेने हैं। इसके साथ इसके साथ ही आपको लेना है एक धतूरा, धतूरा लेना है एक, और इसके साथ में आपको लेने हैं अक्षत। अक्षत यानी कि चावल जो कि खंडित ना हो, कुल कितने लेने हैं आपको? एक सौ आठ अक्षत के दाने ले लेने हैं। एक सौ आठ अक्षत के दाने लेने के बाद में आपको लेने हैं काली मिर्च। काली मिर्च के कुल कितने दाने लेने हैं आपको? तो काली मिर्च के कुल इक्कीस दाने लेने हैं। काली मिर्च के साथ ही आपको लेनी है तीन गोल सुपारी। तीन गोल सुपारी के साथ में लेनी है आपको लौंग और इलायची। ये सभी वस्तुएं थी। अब इसके अतिरिक्त और क्या-क्या वस्तुएं आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, आप एक बार अपने पास में इन वस्तुओं को नोट करके रख लेना। और अब इसके साथ ही आपको किस-किस चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी, तो तीन जो गोल सुपारी है, इन तीन गोल सुपारी में से हम एक सुपारी लेंगे गणेश जी के लिए, एक सुपारी लेंगे संकल्प के लिए और एक सुपारी लेंगे माँ पार्वती के लिए। तो एक गणेश जी के लिए, एक माँ पार्वती के लिए और एक संकल्प के लिए सुपारी। जनेऊ आपको दो जोड़ी लेने हैं, दो जोड़ी जनेऊ ले लो। दो घी के दीप, दो घी के दीप लेने हैं। एक हम अखंड दीप प्रज्वलित करेंगे पूजा शुरू होते ही, और एक दीप हमको एक दीप से आरती करनी है, एक अखंड। साथ में ही आपको लेने हैं पांच फल, जो पांच अलग-अलग फल आते हैं। अब आप पूछो कितनी मात्रा में लेने हैं, तो आप एक एक करके पांच फल ले सकते हो, या फिर आप आधा आधा किलो पांच फल ले सकते हो, जितना आप लेना चाहे उतना ले सकते हो। इसके बाद आपको लेनी है मिठाई। मिठाई में आप या तो किसी शॉप से मिठाई खरीद के ला सकते हो, अपने घर पे हलवा बना सकते हो, या फिर जो प्रसाद आप हलवे के रूप में बना सकते हो। यदि हलवा या मिठाई या प्रसाद ना बना सको तो गुड़ रख लीजिए, शक्कर रख लीजिए। पीला चंदन ले ही लिया है। अब आपको लेना है इसके साथ ही मूली का धागा। जो मूली आता है लाल कलर का, वो मूली का धागा लेना है। एक कपूर लेना है, यानी कि कपूर लेनी है आरती के लिए, और साथ में लेना है आपको लौंग और इलायची। एक आपको तांबुल का निर्माण करना है। यह तांबुल आप शॉप से लेकर आना। तांबुल माने तांबुल मतलब जो पान आता है खाने वाला। यदि आप पान वाले की दुकान पर जाकर उससे तांबुल मांगेंगे भगवान शंकर के लिए तो वह आपको तांबुल दे देगा। एक सा, एक बात का और ध्यान रखो, यदि आपको मनोकामना पूर्ण करवानी है तो तांबुल में उसको बोलना, जब वो तांबुल दे कि आप तांबुल में सौंफ की जगह, तांबुल में सौंफ की जगह पर वो जीरा डाल के दे। तो यदि वो बोले मेरे पास जीरा नहीं है तो आप स्वयं अपने पास से जीरा लेकर जाना। जीरा जो कि आप घर में खाने में काम में लेते हैं, उस जीरे को लेकर जाना और जीरे को ले जाकर उस तांबुल के अंदर डलवा देना और वो तांबुल यानी कि पान अपने पास में रखना। अब आपको पंचामृत लेना है। पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद और शक्कर, दूध गाय का हो तो बहुत अच्छी बात है। ये पांच अलग अलग पात्रों में लेना है। एक पात्र में पंचामृत और बनाकर रखना जिसमें पांचों वस्तुओं को आपने डाल रखा हो, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर। अब इसके साथ ही पूजन की थाली भी आप तैयार करके रखना जिसमें रोली, मोली, चंदन, गुलाल, यदि आपके पास में अबीर हो तो अबीर रख लेना, इत्र रख लेना और उसमें पूजन की सामग्री। यदि आपके परिचित कोई ब्राह्मण हो तो आप सात बजे से पहले भी वो पूजा करा सकते हो। यदि आपका कोई जान पहचान का ब्राह्मण है तो आप उस ब्राह्मण को भी पूजा में बुला सकते हो, उस ब्राह्मण से भी पूजा करवा सकते हो। यदि आप टीवी के सम्मुख में पूजा ना करना चाहें और पहले पूजा कराना चाहें तो पाँच बजे भी आप पूजा करवा सकते हो, ऐसा गुरुजी ने आज की कथा में कहा है। ये सब सामग्री आपको चाहिए। साथ में आपको चाहिए दो कलश जल, दो लोटे जल चाहिए। गुरुजी ने एक कलश जल के लिए कहा है। अब आप बोलोगे मैं दो बोल रहा हूँ क्योंकि जब हम पूजा करने बैठते हैं, गुरुजी पूजा कराते हैं तो उनके पास तो बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन जब हम पूजा कर रहे होते हैं तो एक कलश जल बहुत जल्दी समाप्त हो जाता है और फिर हम हमारी पूजा नहीं कर पाते। तो इसलिए आपको दो कलश जल अपने पास में रखना और साथ में अतिरिक्त जल भी रखना और आपको साथ में रखना है कुछ धनराशि, यानी कि पैसे, सिक्के, एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये के, ताकि आप जब पूजा में सुनो कि इसके साथ में कुछ दक्षिणा रखिए तो उसमें दक्षिणा भी रख देना। इसके साथ ही ये सभी सामग्री आपको लेकर सारी तैयारी कर कर सात बजे टीवी के सम्मुख में अपने मोबाइल को लेकर अपने मोबाइल के सम्मुख में बैठ जाना है, इस पूजा को करना है। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कैसे करना है उसकी जानकारी हम आपको कल के वीडियो में देंगे, अपने वर्ण के अनुसार आपको कैसे पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना है। तो इस प्रकार से ये सारी पूजन सामग्री नोट कर लेना। यदि इसके बाद भी कोई पूजन सामग्री रह जाती है तो वो मैं आपको कमेंट में बता दूंगा। और सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।